हेलो फ्रेंट्स और वेलकम बैक टो मैं चैनल ये स्केज जो आपने देखा था लास्ट मन्त इस स्केज की वज़ा से मैंने एक आर्ट कमप्टिशन जीती थी जो की था मिनी स्केज चैलेंज और उसमें हमारे जो आर्ट वर्क को फर्स्ट पोजिशन मिली थी और जिसकी वज़ा से मैं 5000 का वाउचर मिला था और उसी वाउचर से मैंने ये आर्ट माटेरियल कुछ पर्चेस किये थे और जिसका अन्बॉक्सिंग अब मैं करूंगा सो स्टार्ट करतें अन्बॉक्सिंग को और आपको कमेंट जरूर करना है कि आपका इसमें से कौन सा फैवरेट माटेरियल है और ये थी वो आर्ट वर्क जो कि आप देख रहे हो और ये आर्ट वर्क मैंने पचेस किए बुरुष्टो एंड क्रेटिव हैंड्स की वेबसाइट से Creative Hands की website से और voucher भी उन्हीं लोगों ने मुझे send किया था इस्टा पे ये हैं कुछ freebies जो कि आपको नज़र आ रहे उपर में और इस box में काफी कुछ है so one by one में आपको दिखाऊंगा भी so packing उन्होंने काफी अच्छी की थी वो मुझे काफी अच्छा लगा और ये कुछ try out papers है चोटे साइज के जिस पर हम acrylic work कर सकते हैं so इसे कर देते साइड और ये मैंने order किया था एक brew ब्रुष्ट्रो का battery operated eraser जो की fine erasers के साथ भी आता आप देख सकते हो so इसे दो तरह से आप use कर सकते हैं fine वाले के साथ और एक उसे जड़ थीक वाली rubber के साथ so ये भी काफी अच्छा है detailing and highlights के लिए so इसलिए मैंने ये order किया था और ये जो आप देख रही है brew ब्रुष्ट्रो के fine liners और ये six के set में आते हैं so इसे भी आप काफी कुछ mandala art वगरा कर सकते हो ball pen type से काफी अच्छा fine work करता है eyelashes, eyebrows भी आप draw कर सकते हो ये ब्रुष्टो के white gel pens और इसे आप यूज़ कर सकते हो highlights वगरा के लिए या फिर black paper के उपर अगर आप कोई pattern या design draw करना चाहते है तो वो आप draw कर सकते हो so आप comment जरू करें कि इन में से आपका favorite material कौन सा है और ये है ब्रुष्टो की woodless charcoal pencils और इन सभी का मैं review भी जरू करूँगा fully detailed हर material का specific so यहाँ पे बहुत सारे art materials इसलिए मैं एक साथ नहीं कर सकता so इन के लिए मैं separate videos बनाऊँगा जो कि आपको future में देखने को मिलेगी और ये जो आप देख रहे हैं ये है pencils जो कि मैं normally use करता हूँ Neurosoft so ये भी मैंने order की थी 5000 के watchers से ही so इसके अलावा भी कुछ और यहाँ पे आपको भी देखने को मिलेगा लाइकि ये जो आप देख रहे हैं ये है कुछ drawing pencils जो कि है ब्रुष्टो की finite graphite pencil और ये 12 के सेट में आपको देखने को मिलती है so इसकी भी review हम detail आपको जरूर शो करेंगे वीडियो में और इसके साथ और भी काफी कुछ है लाइक ये जो आप देख रहे हैं ये है ब्रुष्टो का black paper और इसके उपर हम white generous की pencil या फिर white pencil कोई भी यूज करके draw कर सकते हैं या white gel pen का भी यूज कर सकते हैं ये 4 size की है और इसके साथ कुछ और papers भी है लाइक ये वाले आप देख रहे हैं ये थोड़ टोंड paper है जो कि आपको नजर आ रहा होगा इस पे भी हम black charcoal यूज करके white charcoal यूज करके portraits वगरा को draw करेंगे जिसकी वीडियोस आपको future में देखने को मिलेगी और इसके साथ मैंने grey paper भी order किया था जो कि ये भी आप देख सकते हैं ये भी toned paper है इसके उपर भी हम काफी अच्छा draw कर सकते हैं portraits को जो कि आपको आने वाली वीडियोस में देखने को मिल सकता है और इसके अलावा जो आप देख सकते हैं इसका size ये A4 size है और ये last नहीं है ये second last है जो कि आप अभी देखोगे और ये है आपका इतना material जो इस box के अंदर था ये आपका लगबग 4000 तक का था और ये मैंने एक भंगाया है Fabriano का Academy 200 GSM का ये pad जिसमें आपको 30 papers मिल जाते हैं इन सबका detailed review भी मैं चल्दी करूँगा और इसके साथ मैंने और एक चीज order की है जो कि आप इसके बाद देखोगे ये खाली हो चुका है box इसमे 4000 का आपका materials था और अब जो extra 1000 बच रहे थे उससे मैंने ये roll purchase किया है rolls इसलिए क्योंकि मैंचे कुछ बड़ी artworks भी बनानी पड़ती है तो उसके लिए ये काफी सही है roll और ये है बुरुष्टो का 150 GSM का roll और इसकी जो length and dimension है वो 17 to 100 है तो काफी बड़ा है 10 meter लंबा है और 70 cm की width आप कर सकते हो तो इससे इस पे आप बड़ी artworks को कर सकते हो इसका भी मैं detailed review जल्दी करूँगा फिलहाल मैं आपको सिर्फ open करके unboxing करके इसे दिखा रहा हो कि इसका size कितना है और कि इस तरह की packing में या आता है तो काफी safely उन्होंने send किया है तो यही सारे materials है जो आपने देखे और वीडियो आपको कैसी लगी वो आप comment करके जरूर बता है और आपका favorite material कौन सा है वो भी आप जरूर comment करके बता है तो यही था इस box के अंदर जो कि मैंने win किया है art materials तो यही था इस वीडियो में तो बाकी वीडियो जल दियागी तो thanks for watching